अपनी उस्विस्तार से मुख्यमंत्री केसियार देश में कई और महिलाओं के लिए कई कल्यान कर योजनाय को शुरू करने के श्रेख के हखदार है महिलाओं को चार करोड के ब्याज मुक्तरुन के चेक वित्रित किये गए उन्होंने कहा कि भाजपा और कॉंग्रेस पार्टियां बकवास कर रही हैं दाना नागेंदर ने वोट की राजनिती के लिए अन्य पार्टियों के कई जूटे अभियान चलाने की बात करने के बाद ये स्पस्ट कर दिया कि केसियार तीसरी बार फिर से मुख्यमंत्री का पद संभा लेंगे इस अफसर पर बंडी संख्या में आई बालिकाओं वह मह खरत के मंत्री तरसानी श्रीनवा सियादव ने कहा कि तेलंगाना सरकार महिलाओं के विकास और कल्यान के लिए कड़ी मेहनत कर रहे है मंत्री तरसानी ने कहा कि मुख्य मंत्री कलवकुंटल चंदर शेकर राव के नेतृत में तेलंगाना सरकार सबीक शेतरों में महिलाओं को उचित स्थान दे रहे है उन्होंने कहा कि आशा कारे करताओं, गर्बवती महिलाओं, शिशों और बच्चों की देखभाल में चिकिता क्षेत्र में आंगनबाडी शिक्षों को द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाएं अंगीनत है राची की सिक्षों मंत्री सभिता इंद्रा रेडी ने कहा कि तिलंगाना पुलिस विबाग देश के अन्य राज्यों के लिए उदाहरन के तौर पर काम कर रहा है सभिता ने राचकोंडा आइकताले के तत्वधान में हैदरबाद के सरुनगर इंदोर स्टेडियम में आईजित महिला कलियन दिवत समारों में भाग लिया इस अफसर पर मंत्री ने उन लोगों को सलहा दी जिन लोगों से साइबर ठगी हो रही है कि आपात सिती में वे पुलिस से संपर करें दीजीपी अंजन कुमार ने मंत्री के साथ दशक समारों के तहत महिला सुरुक्षा और साइबर अपराद के मुद्धे पर आईजित जागरुता कालिक्रम में भाग लिया इस अफसर पर देश में पहली बार महिलाओं के साथ साइबर क्राइम हिल्प लाइन शुरू की गई केंद्रिय मंत्री किशन रेडी ने कहा कि केंद्र रोजगार सुरुजन के लिए काम कर रहा है केंद्रिय मंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार एक और जहां कौशल विकास का कार्य कर रही है वहीं दूसरी और सारवज़रिक और नीजीक शेत्रों में रोजगार का मार्ग प्रशस्त कर रही है उन्होंने सिकंद्रबाद में लो टैंक बंड में पिंगली विंकट रामी रेडी द्वारा आईजित रोजगार मेले में भाग लिया केंद्रिय मंत्री ने नो रास्ट्रियो बैंको, डियार डियो, भारतिय रेलवे, रक्षा, स्वास्त एवं परिवार कल्यान, हैदरबाद, वीशो विद्यले साहित, 22 विभागों में नोकरी पाने वाले 470 लोगों को नियुक्ती पत्र दी उन्होंने प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी से कैबिनेट बैटक करने और सभी विभागों में रिक्तियों की पहचान करने को का, जब सभी रिक्तियों की गरणा की गई, तो पता चला की लगबख 10 लाख पद है, उन्होंने कहा कि चुंकि 10 लाख रिक्त पदों पर एक सत्तर हजार प्रती मा की दर से भर रहे हैं किशन रेड़ी ने कहा कि प्रदान मंत्री खुद रोजगार मेले का आईजन करते हुए नोकरी चाहने वालों से बात कर रहे हैं बीजेपी के प्रदेश अदेक्षो और सांसद बंडी संजे कुमार ने टेंडर फाइनल होने के बाद करिम नगर सांसद के तहत तीगल अगटू के पास रेलवे ओवर ब्रिज के निर्मान के बारे में डिंग मानने के लिए राजसरकार को दोशी ठहराया है उन्होंने सवाल किया कि आरबियो केंदर की स्वीकृति के साथ माह बाद भी टेंडर कारियों को अंतिम रूपन क्यों नहीं दिया गया है यह सच नहीं है कि केंदर आरबियो के निर्मान के लिए कुल 126 करोड 24 लाक रुपे की लागत देने पर सेमत हो गये है उन्होंने पूचा इस संबन में मंगलवार को मीडिया को बयान जारी किया गया यह क्या हिया सच नहीं है कि उन्होंने कई बार सरकार को आरबियो का निर्मान कारिय शुरू करने और जल्द पुरा करने के लिए लिए लिखा है क्या यह सच नहीं है कि बीजेपी नेताओं ने देरी का विरोध किया है तेलंगाना राज दशक समारों के अफसर पर जुबली हील्स विदान सबाक्षेत्र अवेंगल रावनगर मंडल सिदार्त नगर कमेटी हॉल में महिला अधिकारित कारिक्रम का आयजन किया गया कारिक्रम में मुख्या दिती जुबली हील्स विदायक मागंटी गोपिनात थे उन्होंने कहा कि तेलंगाना राज में महिलाएं सम्मानित जीवन जी रही है और उसी अमकेसियार ने महिलाओं के लिए कई कल्यानकारी योजनाएं शुरू की है इस कारिक्रम में जीचेंसी के उपयुक्त रमेश स्थानिया पाशादस सी अमरेड़ी राजकुमार पटेल जीचेंसी के अधिकारी ब्यारेस निता और कारेकरता शामिल हुए YSRTP की अधिक्ष शर्मला ने कहा कि YSR ने पालमुरू की पानी के बगेर हो रही परेशानी देखकर सिंचाई का पानी उपलब्द कराया लेकिन केसियार ने इसके लिए कोई मेहनत नहीं किये और अब वे सारा श्रे खुद ले रहे है उन्होंने आलोचना करते हुए कहा कि यह तो वही बात है कि मेहनत करे कोई और श्रे ले जाए और कोई वैसे जुट बोलने में तो केसियार को मारद कोई नहीं है यह स्पस्ट किया गया है कि YSR जल यगनम के तहत रखी गई नीव के परियोजनाएं हैं जिनमे के बारे में कैसियार आज 20 लाक एकड में पानी उपलब्द कराने की बात कर रहे हैं अगर आप ऐसे कहते हैं तो कोई जलाश है अगर YSR के शासन में 20 लाक एकड की सिंचाई हुई है तो क्या आपके शासन के दोरान एक एकड भी सिंचाई की गई पार्शत सभीहा गोसुदिन ने आज कुकटपली विदान सबाक शेतर के मलुपूर मंडल अंतरगत गायतरी नगर का दोरा किया पार्शत निका के विदाइक माधवरम कृष्णाराव के सयोग से समभाग के अंतरगत आने वाले पारकों और समधाइक भवन का काम पूरा किया जा रहा है इस कारिक्रम में गायतरी नगर वेलफेर एसोसियेशन के अध्यक्ष संजीव रेड़ी, काशिनात चारी, वेंकटेश्वरलू, माधवाचारी, रविंदर रेड़ी, योगी राजु सहित, अन्या शामिल हुए टीबी सीजी प्रमुक रेवन त्रेडी ने ORR लीज मामले में IAS अधिकारी अर्विंद कुमार द्वारा भेजे गए कानुनी नोटीस का जवाब दिया IAS अधिकारी द्वारा 25 में को ORR लीज को लेकर दिये गए कानुनी नोटीस को वापस लिया जाए उन्होंने टिपनी की कि अर्विंद कुमार द्वारा भेजा गया कानुनी नोटीस लोगतंतर की भावना के खिलाफ है उन्होंने कहा कि सत्तापक्ष की अन्यमितिताओं पर सवाल उठाने के लिए उन्हें दबाने वाल के लिए ये नोटीस भेजा गया है कानुनी नोटीस में उल्ली कीत सभी आरोप जुटे हैं ओरार टेंडर मामले में अर्विंद एक राजनेता की तरह काम कर रहे हैं टीपी सीसी प्रमुक्ते रोश्विक्त करते हुए कहा कि वे बिना जानकर दिये किसी राजनेता की तरह हमला कर रहे हैं उन्होंने कहा कि भले ही अधिक आमतानी होने की संबाव ना है लेकिन वह इस बारे में नहीं सोच रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार के राजस्व के एवेज में महज 7,380 करोड रुपे में IRB संस्ता को 30 साल के लिए ORA टोल कलेक्शन का टेंडर दिया गया। आरोप है कि ORA B संस्ता को टेंडर देते समय जान बुच कर नियमों का उलंगन किया गया है। बेस प्राइस पर अरविंद कुमार का कोई जवाब नहीं है। चाहे उन्होंने कितनी बार अपिल की हो। पूरों विदाएक को कोटा कोटा दयाकारेडी का निदन हो गया। दयाकारेडी ने आज सुबा करीब पांच बजे गच्ची पोली ये आईजी अस्पताल में इलाज के दोरान अंतिम सांस ली। ये रबली दयाकर ने कहा कि दयाकरेडी की आत्मा को शांती प्रदान करे और उनके परिवार को सदस्यों को सास देने के लिए इश्वर से प्राधना कर रही है। दयाका रेडि ने परिवार के प्रती गहरी सम्वेधना वक्त की. उन्होंने कहा कि वो भगवान से उनके परिवार के सदस्यों को हिम्मत देने के लिए कह रहे है. टीपी सेसी प्रमुक रेवन्त रेडी ने पूर्व विदायक दयाकारेडी के निदन पर शोक वेक्त किया है उन्हें दुख हुआ है कि दयाकारेडी के मृत्यू ने उनसे एक अच्छा दोस्त खो दिया रेवन ने इस मौके पर याद किया कि द्याकर रड़ी हमेशा लोगों के बीच रहते थे और उनकी समस्याओं का समाधान किया करते थे मैं अपने पूर्व विदायक और करीबी 200 कोटा कोटा द्याकर रड़ी की असामिक अमृति से दुखी हूँ पालमुरुज जिले से तीन बार के विदायक के रूप में उनकी सेवाएं यादगार हैं देवन्त रड़ी ने ट्वीट किया कि भगवान से प्राढ़ना करे कि उनकी यात्मा को शांती विले परिवार के सदस्यों के प्रती मेरी गहरी समवेदन आये हैं इस बीच पूरु विदायक दैकरेडी का आज बीमारी के कारण निदन हो गया उन्होंने तीन बार टीडीपी के विदायक के रूप में कारे किया मेर्चल और निजमबाद रेलवे लाइन पर डबलिंग का काम ठंडे बस्ते में हैं इस लाइन पर सिंगल लाइन होने की वज़े से रेल गाड़ी अकसर देरी से चलती है क्रोसिंग के दोरान अलग-अलग स्टेशनों पर एक से ज्यादा रेल गाड़ियां लगबग 20 मिनिट से ज्यादा समय के लिए खड़ी कर दी जाती है इसे रेल यात्रा में भले ही कम खर्च आता हो लेकिन गंतेवी तक पहुंचने में अधिक समय लगता है अगर वे ततकाल ट्रेन में सवार हो जाते हैं तो उन्हें चिंता होती है कि कॉक ट्रॉसिंग के नाम पर उन्हें कहां रोका जाएगा नलोगंडा जिली के नागर्जुन सागर विदांसभाक शेत्र में कॉंग्रिस विदायक दल के नेता भट्टी विक्रमार का जन मार्च 89 दिन भी जारी रहेगा गुर्रमा पोडू मंडल ने आज चिकवूर चोराहे से पद्यात्रा निकाली यह मार्च चेपोरी क्रोस रोड गुर्रम पोडू, कट्टावारी गुड़ं, पीटला गुड़ं, कोपोलू, आवा गुड़ं, लक्ष्मी देवी गुड़ं क्रोस रोड के बाहरी इलाके तक जारी है जन मार्च पद्यात्रा के अवसर पर आज सुबा ग्यारा बजे गुर्रम पोडू पोडू पोचने पर नुकड सबा का आईजन किया गया आज दोपर पितला गुड़ं क्रोस रोड के बाद लंच प्रेक CLP नेता भटी विक्रमार्क लक्षमी देवी गुड़ेम क्रोस रोड पर रात्री विश्राम करेंगे आईजको ने कहा कि होमियोपती और आयुरुवेद को एक ही चत के दीचे लाकर लोगों की करीब लाने के लिए तीन दिनों तक शेर में हेल्थ ग्लोबल आयुष वेल्नेस आग्स का आयजन किया जाएगा राज के स्वास्त एमम चिकिसा मंत्री हरिश्राम इस महिने की बाई से 25 सारिक तक हाई-टेक्स इंटरनाशनल कन्वेंशन एंड एक्सपो का उधगाटन करेंगे समाजगुडा प्रेस कलब हेल्थ एक्सपो की अध्यक्ष फारीश्री कोंटे महासचीव डॉक्टर सतिनारना दोरनाला समन्वेक डॉक्टर सुनिता ग्रेस ने एक्सपो के पोस्टर का अनावरन किया इस अफसर पर उन्होंने कहा कि इस एक्सपो का मुख्या उध्यश वैश्विक आयूश के ततोधान में आयरवेदिक युनानी योगा प्राकृतिक चिकित्सा सिद्ध और होमिय चिकित्सा सेवाओं को लेना है संबंदित विभागों के हेल्थ, वेलनेस, ब्यूटी, फुड, नूट्रिशन और फार्मा उत्पादों के साथ प्रदर्शनी बताएगी कि व्यक्ति को स्वस्त और सुन्दर कैसे होना चाहिए इसमें 20 राज्यों UAS, USA, कनड़ा और UK के प्रतिनिती भाग लेंगे साइन्टिफिक पेपर प्रेजेंटेशन नंबर वे कोरोना के दोरान किये गए बहतरन कामों के बारे में बात करेंगे कारेक्रम में डॉक्टर कलपना, सत्यदीपा, वैदेही और वेंकट नायक ने भाग लिया खंबम जिल्ला कॉंग्रेस कारेले में जड़प हुई, इस जड़प में प्रमुग कारेकर्ताओं की बैटक में हुई इस सबा में खंबम जिल्ले के नेताओं के खिलाफ वो नारे बाजी की गई बदरादी जिल्ले के चंद्रगोडा, जेट पीटीसी, कोड़ गंडला, वेंकट रेडी को सीट नहीं देने को लेकर घटना हो गए कारेकर्ताओं ने विरोध कैक्या की बदरादी जिल्ले में जितने वाले एक मात्र जेट पीटीसी का अपमान किया गया कॉंग्रेस के जलादिक्षोग ने नीचे उत्रा कहते हुए नारे लगाए टीस आटीसी ने लगबक 900 मेट्रो एक्सप्रेस बसों में सफलता पुर्वक उन्नत वाहन ट्रैकिंग सिस्टम पेश किया है और अब शेहरी बसों में भी ट्रैकिंग सिस्टम स्थापित करने की योजना बना रही है माहिला मुक्यबाजी चैंपियन निखत जरीन ने 26 और 27 अगस्त को होने वाले यनमडीसी हाइदरबाद मैरातौन के 12 संसकरन की जर्सी का अनावरन किया हाइदरबाद रन्नस एससेशन के ततोधान में मैरातौन 5K, 10K, 21K और 42K शेणियों में आईजित की जाएगी एनमडीसी के निर्देशक अमित कुमकर जी ने हाइदरबाद मैरातौन के निर्देशक प्रशान के साथ निखत मैरातौन टीशिट का अनावरन किया उन्होंने मैरतौन में भाग लेने पर प्रसंते विक्त जो लोगों में स्वास्त के प्रती जागरुपता पैदा करने के लिए बड़ी प्रतिस्टा के साथ आईजित की जा रही है आईजिकों ने कहा कि मैरातौन के तैयारी के लिए खेल से जुड़े कपडों, सामान, सामर की प्रतचनी लगाई जाएगी मैरातौन के रूट मैप की गोशना करने वाले येनेमडीसी के निर्देशक ने उच्साही लोगों को अपना नाम दर्स कराने की सलहा दी कुछी महीनों में तिलंगाना विदानसबा के चुनाव होने वाले हैं ऐसे में राजनितिक पार्टियां सक्रिया हो गई है और अपनी अपनी रनीती बनाने में लगी है जाहिर सी बात है कि हर पार्टी चुना में जीतना चाहती है तो तिलगु देशम पार्टी फिर क्यों पीछे रहे चंदरबाबुनाईडू भी फिर से जीतने की बात कहते नजर आ रहे हैं आईए इस विशे पर खास जानकारी है मालूम हो कि भारतिया रिजर्व बैंक ने 2000 रुपे नोट के बाजार में से वापस ले लिया है अधिकारियों का कहना है कि अब तक आदे बड़े नोट बरामाद हो चुके है धक्षिन पस्चिम मौंसन पहले ही आंदरप्रदेश में दस्तक दे चुका है जबकि यह रायल सिमा के कुछ हिसों में फैल रहा है आई यह अगले तीन से चार दिनों में पूरे अंदरप्रदेश में फैल जाएगा